चलते हैं जबलपुर, जहाँ व्यवस्थाओं और सुविधाओं के अभाव ने भी कला के निखार को नहीं रोका। जबलपुर में स्थित MP का सबसे पुराना शासकीय ललित कला महाविद्यालय पिछले 5 सालों से ऑडिटोरियम में संचालित किया जा रहा है। कला की कक्षाएं रंगमंच और गैलरी में संचालित की जा रही है। महाविद्यालय को अब तक भवन नहीं मिल रहा है।
ये जबलपुर का शासकीय ललित कला संस्थान है। उन्नीस सौ बासठ में इसकी स्थापना हुई थी। इसके पास अभी तक अपना कोई परिसर नहीं है। पहले ये कला निकेतन के परिसर में चलता था और अब इसे एक संस्कृति थिएटर बनाया गया था, जो थिएटर लगभग दस सालों से बंद था, उसे अलॉट कर दिया गया है। कैसे यहाँ के स्टूडेंट पढ़ रहे हैं और इसके पूरे कैंपस में आप देखेंगे कि जो स्टूडेंट की बनाई हुई हैं बहुत ऐतिहासिक कलाकृतियां हैं, वो सब बिखरी पड़ी हैं। क्यों? क्योंकि इनके पास ना तो कोई आ, कला दीर्घा है और ना कोई ऐसा स्थान है जहां पर इन कलाकृतियों को रखा जा सके। ये ऑडिटोरियम जो बनाया गया था, ये आप देख रहे हैं कि इस ऑडिटोरियम में नाटक और अन्य कलाओं के लिए संस्कृति विभाग ने बनाया था, लेकिन जब इसका कोई उपयोग नहीं हुआ तो इसे ललित कला संस्थान को अलॉट कर दिया गया। तो ये जो ऑडिटोरियम आप देख रहे हैं, ये ऑडिटोरियम नहीं है, ये क्लासरूम है। इस क्लासरूम में स्टूडेंट पेंटिंग की कक्षाएं यहां संचालित की जाती हैं। अब आप समझ सकते हैं कि किस तरह से एक ऑडिटोरियम को एक क्लासरूम में बना दिया गया। फिर भी ये तो ऑडिटोरियम है और यहां पर बच्चे पेंटिंग कर रहे हैं और स्केचिंग कर रहे हैं। अब हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह से यहाँ के जो गलियारे हैं, जो कॉरिडोर्स हैं, वहां पर क्लासरूम चलाए जा रहे हैं। ये ललित कला संस्थान का वो कॉरिडोर है जहां पर क्लासरूम चलाए जा रहे हैं और ये madhya pradesh का एक बहुत जाना माना कला संस्थान है। एक सौ सत्तर से ज़्यादा बच्चे यहाँ पर फाइन आर्ट पढ़ने के लिए आते हैं। ये देखिए, ये फर्स्ट ईयर की क्लासेस यहाँ लगाई जाती हैं। ये bachelor of fine art first year की क्लासेस इस कॉरिडोर में लगाई जाती हैं। अब इसके बाद हम चल रहे हैं bachelor of fine art third year की क्लासेस में।
आप देख सकते हैं कि किस तरह से इन ऑडिटो इस ऑडिटोरियम के कॉरिडोर को क्लासरूम में परिवर्तित किया गया है। कैसे ये आर्टिस्ट बच्चे जो हैं वो यहाँ पर शिक्षा ले रहे हैं और देश में कला का नाम ऊंचे उठाने का प्रयास कर रहे हैं। हमारे साथ इस संस्थान की प्रिंसिपल राजलक्ष्मी जी हैं। मैडम, ये बताइए कि ये जो देश का बड़ा जाना माना संस्थान है, इसकी ये दुर्गति क्यों है?
वर्तमान में हमारे पास एक जिसको हम सिस्टमैटिक बिल्डिंग कहते हैं एकेडमिक एक्टिविटी के लिए, वो नहीं है। व्यवस्था से अप्रसन्नता मुझे भी है और बच्चों को भी है, और गुणवत्ता की गारंटी हम इसलिए नहीं दे पाते हैं। और प्रयास है कि शासन का जैसे ही हमको क्रियाशील सहयोग मिलेगा, हम गुणवत्ता इंश्योर कर पाएंगे।
मैडम, एक ऑडिटोरियम मैंने देखा, उस पर क्लासेस चल रही हैं। अब पूरा ऑडिटोरियम 1500 लोगों का खाली है, 10 बच्चे 15 बच्चे उसमें क्लास कर रहे हैं, तो कैसा होता है, कैसा लगता है?
सर, ऑडिटोरियम में भी क्लास करना मतलब एक हॉल में करना, और लाइट की प्रॉपर व्यवस्था डेफिनेटली नहीं हो पाती है। बच्चों को एडजस्ट करते रहना पड़ता है लगातार कि उनकी शैडो उनके बनाते हुए चित्र पे ना पड़े, और उस एडजस्टमेंट में कई बार जो एक प्रॉपर जिसको हम कहते हैं व्यवस्था क्लास की होना चाहिए, वो तो नहीं हो पाती है। लेकिन फिर मैं यही कहूँगी कि जो व्यवस्थाएं उसमें आगे बढ़ना नहीं रोका जा सकता, वो हम करने का प्रयास कर रहे हैं। तकलीफ है, परेशानियां हैं, और बहुत बेसब्री से इंतजार है कि ये सब कब दूर होगा।
आ, हमारे पास जन भागीदारी समिति जो होती है इस कॉलेज की, जिसमें इस कॉलेज के एक्स स्टूडेंट भी हैं, तो वर्मा जी ये बताइए कि आप लोग क्या कर रहे हैं? आप तो जनप्रतिनिधि हैं, पार्षद रहे हैं, जन भागीदारी समिति में हैं, तो ये तो आपकी जिम्मेदारी है कि सरकार से लड़कर आप इस संस्थान के लिए कुछ करें।
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है, जब मानव को बोलना चालना नहीं आता रहा तब वो अपनी बातें चित्र के माध्यम से एक दूसरे को बताते थे, और आज उसी विधा के लोग, उसी का कॉलेज जहाँ पर शिक्षा दी जाती है, वो आज इस हालत में है। उसमें कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत हम लोग भी जिम्मेदार हैं। हम लोगों ने हमेशा प्रयास किया, पहले पॉलिटेक्निक कॉलेज में लगता था, जब हम पढ़ते रहे तिरानवे से अंठानवे के समय, तब बहुत बार अलग करने का हुआ, लेकिन हम लोगों ने सब स्टूडेंटों के साथ मिलकर उसको अलग नहीं होने दिया। उसके बाद वहाँ से पढ़ के मैं निकला, लेकिन क्या कारण था, कैसे उसको वहाँ से अलग कर दिया गया और यहाँ जेडीए के द्वारा जो बनाया गया यहाँ पे ऑडिटोरियम में दे दिया। मैं बहुत समय बाद यहाँ पे आया, तब मैंने देखा तो मेरे को बड़ी पीड़ा हुई कि स्टूडेंट।
नहीं, मैं तो ये जानना चाहता हूं कि आपकी पीड़ा जो है मूर्त रूप क्यों नहीं ले रही? आप तो सरकार के व्यक्ति हैं, आपके पास तो पावर है।
मैं इसके पहले वाली सरकार में श्रीमती उषा ठाकुर जी जो मंत्री थीं, उनके पास गया था मैं, पर्सनली गया था मैं, वहाँ पर उनसे बात किया, उनको सब लेटर वगैरह दिया था। लेकिन उसके बाद सडनली चुनाव आ गया, अब नए मंत्री जी बने हैं। तो मैं पूरा प्रयास करूँगा कि इस कार्यकाल में हमारे इस ललित कला संस्थान जहाँ मैं पढ़ा हूँ, इसकी खुद की बिल्डिंग हो, खुद का सब कुछ हो, जिससे कि यहाँ के स्टूडेंटों को अच्छे से पढ़ सकें, अच्छे से शिक्षा मिल सके।
क्योंकि प्रिंसिपल का कहना यह है कि इन कलाकृतियों को 5 वर्ष तक संरक्षित रखना पड़ता है ताकि उन्हें नंबर दिए जा सकें। और एक आश्चर्य की बात है कि जब उन्नीस सौ बासठ में यह संस्थान बना था तब यहाँ पर स्थायी शिक्षकों की नियुक्ति हुई थी। उसके बाद से अभी तक यहाँ शिक्षकों का भी कोई, शिक्षकों की कोई नियुक्ति नहीं की गई। यहाँ जो भी शिक्षक अपनी अ, सेवाएं दे रहे हैं वो सब एडहॉक पर हैं। इस तरह madhya pradesh के सबसे पुराने और सबसे बेहतर ललित कला संस्थान की ये दुर्दशा है। वीरेंद्र शर्मा के साथ संजीव चौधरी, NDTV के लिए।